किसान भाई देखिए कि आपने इतने दिन तक जितना चना या मसूर का जो फसल है उसमें आप लोगों ने इसको पाला पोसा बड़ा किया और अभी देखिए कि फसल की स्थिति पुष्पन है या फलन, फसल, फलन की स्थिति पर है है ना। जहाँ पे भी देखिए दाने लग गए हैं, लेकिन दाने अभी बहुत छोटे हैं अंदर से, लेकिन स्थिति पौधों की ये है। लेकिन इस स्थिति में आपको इसके लिए देखभाल करने की विशेष रूप से ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि आपने तीन महीना नवंबर के अंत से या बीच नवंबर से आपने इसको इसकी बुआई की है तो इसको पाला पोसा बड़ा किया। इस समय अगर ध्यान नहीं देंगे तो इस समय बहुत सारे रोग व्याधि ऐसे होते हैं जो कि इस समय उसकी आ, मतलब सिविरिटी बढ़ने लगती है। आप देखिए इसी अच्छे से फसल के बीच में से एक फस, एक पौधा ये देखिए कि जहाँ पे ये पौधा किनारे किनारे से सूखना शुरू हो गया है। आप अंदर से देखिएगा कि तो ये पौधा अभी सूखना शुरू हो गया। और इसमें एक चीज़ और गौर करने वाली बात है, इसमें दाने भी बहुत कम लगे हैं, एक यहाँ पे दो, और इस तरह से बहुत ही कम गिनने लायक दो चार ही दाने लगे हैं, जबकि आप इन जो स्वस्थ पौधे हैं उसमें देखिए कि कितने सारे दाने लगे हैं। तो एक तो ये अंतर हो गया कि इस समय में आपको इसकी देखभाल करनी चाहिए। ये तो अभी शुरुआती तौर पर लगा हुआ है। मैं आपको एक और इसी तरह का इसके बगल वाले प्लॉट में दिखा रहा हूँ कि देखिए ये अब ये पौधा देखिए यहाँ पे छोटे स्तर पर ही किनारे से इस पौधे में बहुत ही विकट रूप से ये बीमारी लग गई है। इसको आप लोग एक ओवरऑल ऊपर से देख लीजिए कि किस तरह से इसकी पहचान है, और इसको मैं उखाड़ के दिखाता हूँ कि इसके जड़ में क्या दिक्कत है। आप इसकी जड़ को देखिएगा गौर से। हम इसको सफ़ेद वाले बैकग्राउंड के सामने रखते हैं तो देखिए कि इसमें थोड़ा सा काला कालापन आ गया है। ये पौधा उखाड़ने पर बड़े आराम से उखड़ के आ गया, क्योंकि इसमें जो छोटे जड़ हैं किनारे के वो सारे गायब हो चुके हैं और ये जड़ जो है दूसरे स्वस्थ जड़ के मुकाबले में काला पड़ चुका है। इसको हम लोग चारकोल रॉट बोलते हैं या ड्राई रूट रॉट बोलते हैं। इसको हिंदी में शुष्क सड़न भी कह सकते हैं। तो ये बीमारी इसी समय में होली के समय में आने लगती है। ये बीमारी इस समय में बहुत ज़्यादा तौर पर आती है। अभी हम लोग होली एक सप्ताह बाद है, उस दौरान अगर देखेंगे तो ये बीमारी बहुत तेज़ी से बढ़ने लगेगी, क्योंकि अभी तापमान में वृद्धि हो रही है, इस वजह से आ, इसमें ये दिक्कत होती है।